Hello friends, welcome to A1 tutor. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे <clears throat> Gossner college Ranchi intermediate section के ऑनलाइन पेमेंट के बारे में, यानी कि ऑनलाइन एडमिशन फ़ी के बारे में। जैसा कि मालूम है, इसका प्रोविजनल लिस्ट आ चुका है, आपका सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन हो चुका होगा। अब देखिए एक अपडेट किया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं तीन नंबर में पे ऑनलाइन एडमिशन फ़ी। तो इसको चलिए क्लिक करोगे आप लोग, तो इस पर हम लोग क्लिक करते हैं, ठीक है। तो एक न्यू पेज आपके मोबाइल लैपटॉप में ओपन हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। वन सेकेंड, ये थोड़ा मैं इसको डेस्कटॉप मोड में कर दूं, ठीक। अगर आप मोबाइल में खोल रहे हो तो इसको आप डेस्कटॉप मोड में आपको खोलना होगा, आ, आपका मोबाइल मोड में नहीं चलेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ देखते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हैं get the approval from the department before making the payment. तो दोस्तों क्या प्रोसेस होगा आपको पेमेंट का, यहाँ सारा इंस्ट्रक्शन दिया गया है। आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा, मैं आपको स्टेप बाय समझा दूंगा। अब देखिए पहले आ, दोस्तों आपको स्ट्रीम चुनना होगा कि आपका इंटरमीडिएट है, बैचलर है, वोकेशनल है। तो यहाँ पे आप इंटरमीडिएट को सेलेक्ट करोगे, फिर यहाँ पे properly select the option, check category and additional subject and migration, then view amount, view amount to view detail as per selection. फिर चार नंबर में दोस्तों scroll down to check your grant total amount. फिर मतलब लास्ट में पाँच नंबर में दोस्तों आपको आ, आपका स्टूडेंट नाम, email ID, phone number, subject, session, roll number आपको फिल करना होगा। फिर I agree box पे आपको क्लिक करना होगा, फिर मेक पेमेंट पे करना होगा। तो देखिए मैं आपको सारा डिटेल यहाँ पे बता देता हूँ स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। अब देखिए कैसे आपको करना होगा, वन सेकेंड, इस पर हम लोग क्लिक करते हैं, डेस्कटॉप मोड ओपन करते हैं, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हैं ये खुल गया। अब देखिए इंटरमीडिएट का करना है, get the approval from the department before making the payment. Intermediate पे हमने क्लिक किया। अब यहाँ पे देखिए आपको कोर्स का, मैं इसको जूम कर दूँ इस पे, ये ओके ओके फर्स्ट ईयर है, ओके। आप साइंस है तो साइंस ले सकते हैं, कॉमर्स है तो कॉमर्स, ठीक है, ध्यान रखिएगा। फर्स्ट ईयर कैटेगरी आप सेलेक्ट कर लेना, एडमिशन फ़ी जो होगा एनुअल होगा, एडिशनल सब्जेक्ट जो है आप सेलेक्ट कर लेना दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो, ओके। फिर आपको देखिए क्या करना होगा उसके बाद, जैसे कि देखो मैं बता ही देता हूँ, यहाँ पे हमने एक सब्जेक्ट जैसे कि फोर I S C का कंप्यूटर हमने सेलेक्ट किया, फिर यहाँ पे माइग्रेशन यस, फिर यहाँ पे टिक कर दिया, ठीक है। व्यू अमाउंट, वन सेकेंड, यहाँ कहा जा रहा है कुछ और, क्या कहा जा रहा है, I A student can not choose computer subject, ठीक है। हमने यहाँ पे आई ए दिया है, I S C यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। चलो साइंस हो गया, ओके। अब यहाँ पे हम लोग व्यू अमाउंट करते हैं, तो देखो व्यू अमाउंट करने पे आपको यस यहाँ पे हम लोग करते हैं, तो कुछ प्रॉब्लम शायद हो रहा है। जैसे चलो आर्ट्स से यहाँ पे हमने वन सेकेंड यहाँ पे एडिशनल सब्जेक्ट तो नहीं है, चलो ये हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। चलो एडिशनल में एक माइग्रेशन को यस हो गया, ओके। अब यहाँ पे हाँ अमाउंट यहाँ पे शो हो रहा है, देख सकते हो सर फ्रेंड्स, कोर्स देख सकते हैं आर्ट्स का, आ, मतलब ये नीचे में दिया गया, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हो अमाउंट आपका फ़ी है, ग्रांड टोटल है, सब्जेक्ट आप यहाँ दिख देख लेना, मतलब फिर यहाँ पे आपको application number, date of birth डालकर I have check the detail properly and agree to pay the total amount. उसके बाद करना है आपको, फिर मेक पेमेंट करोगे तो न्यू पेज खुल जाएगा, वहाँ पे आपका डेबिट कार्ड का डिटेल मांगा जाएगा। देखिए अगर पैसा कट जाता है तो क्या होगा, जैसे कि पैसा कट गया और आपका पेमेंट सक्सेसफुल नहीं हुआ, यहाँ पे दिया गया दोस्तों, in case of unsuccessful failed transaction if amount go deducted from your account refund will be initiated within तीन दिन। तो तीन दिन में दोस्तों अगर आपका पैसा कट जाता है और सक्सेसफुल नहीं होता तो तीन दिन में आपका अमाउंट जो है वह इनिशिएट हो जाएगा आपके अकाउंट में ही। और किसी भी तरह का आप कॉल करके पूछना चाहते हो तो ये नंबर है, कॉल करके पूछ सकते हो। तो जल्दी से दोस्तों पेमेंट कर दो, पेमेंट होने के बाद आपका एडमिशन सक्सेसफुल हो जाएगा, ओके।